हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास ट्वेल्थ का chapter number one Indian economy on the eve of independence के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इसका पार्ट टू है। रिमेनिंग पार्ट के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहाँ जाकर के देख सकते हैं। इस वीडियो का Learning Concept है state of Indian economy on the eve of independence. इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कि Indian Economy की क्या पोजीशन थी at the time of independence. तो स्टार्ट करते हैं। हम जानते हैं आफ्टर द ब्रिटिश पीरियड हमारी इकोनॉमी काफ़ी backward economy थी। हमारे सभी सेक्टर्स को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर बैकवर्ड था, हमारा industrial सेक्टर पीछे था, ज़्यादातर हमारे यहाँ के लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट थे। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें थी जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा पीछे हो चुकी थी। यहाँ पर टोटल आपको सात पॉइंट गिवन है जो एक्सप्लेन करेंगे कि हमारी क्या पोजीशन थी on the eve of independence. हम एक एक करके इन सभी पॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा फर्स्ट पॉइंट है Stagnant Economy. Stagnant Economy का सिंपल मतलब रुकी हुई इकोनॉमी को कहते हैं। वो इकोनॉमी जहां पर आपकी ग्रोथ रेट काफ़ी स्लो है, उसी इकोनॉमी को Stagnant Economy कहा जाता है। लिखा है a stagnant economy is one which is growing at a very low rate. इसका मतलब है कि वो इकोनॉमी जिसकी ग्रो करने की रेट काफ़ी ज़्यादा लो है, उसी इकोनॉमी को हम Stagnant Economy कहते हैं। देन आगे लिखा है the British government never attempted to estimate India's national and per capita income. इसका मतलब है कि जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो उन्होंने कभी भी हमारी इंडिया की नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम को एस्टिमेट करने का कोई भी अटेम्प्ट नहीं किया। यानी जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो उन्होंने कभी भी हमारी इकोनॉमी की क्या नेशनल इनकम है, क्या हमारी इकोनॉमी की पर कैपिटा इनकम है, उसको कभी भी एस्टिमेट नहीं किया। However, Dadabhai Naoroji, William Digby, Findlay Shirras, V K R V Rao and R C Desai were some notable individuals who attempted to estimate India's national and per capita income. आपको यहाँ याद रखना है कि इन सभी लोगों ने इंडिया की national income and per capita income को कैलकुलेट किया, एस्टिमेट निकाला। Of course these estimates yielded conflicted results. इसका मतलब है कि इन लोगों ने जो भी कैलकुलेशन की थी वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं होगी, पर इससे हमें आइडिया लग गया था कि हमारी इंडिया की जो पोजीशन है वो क्या है। आगे लिखा है on the eve of independence Indian economy was a stagnant economy as country's growth of aggregate real output during the first half of the twentieth century was less than two percent and growth in per capita output was only zero point five percent.
इसका मतलब है कि हमारी इकोनॉमी को Stagnant Economy इसलिए कहा गया क्योंकि हमारे यहाँ पर जो नेशनल इनकम थी, जो जीडीपी की ग्रोथ थी, वो सिर्फ 2% थी और हमारे यहाँ पर पर कैपिटा इनकम, यहाँ से हम पर कैपिटा आउटपुट भी कह सकते हैं, वो सिर्फ 0.5% थी on the eve of Independence. क्योंकि हमारी नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम इतनी ज़्यादा लो थी, इसी वजह से हमारी इकोनॉमी एक Stagnant Economy बन चुकी थी, जिसका सिंपली मतलब रुकी हुई इकोनॉमी को कहते हैं, जिसका मतलब है कि आपकी इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा स्लो रेट पे ग्रोथ कर रही थी। इसकी वजह से standard of living of the people was miserably low, epidemics and famines were a recurring phenomena. इसका मतलब है क्योंकि हमारी इकोनॉमी एक Stagnant Economy थी, इसकी वजह से जो लिविंग था पीपल का वो काफ़ी ज़्यादा लो था, यानी हमारे यहाँ पर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग काफ़ी ज़्यादा लो था और हमारे यहाँ पर एपिडेमिक्स और फेमाइंस एक रिकरिंग फिनोमिनन था। इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर एपिडेमिक्स और फेमाइंस लगातार होती रहती थी और इसकी वजह थी Stagnant Economy. तो उस पूरे पैराग्राफ में आपको यही याद रखना है कि हमारी इकोनॉमी की नेशनल इनकम की रेट 2% से भी कम थी और हमारे यहाँ पर पर कैपिटा इनकम 0.5% था, यानी हाफ परसेंट, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी के अंदर जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था लोगों का वो काफ़ी ज़्यादा लो था और एपिडेमिक्स एंड फेमाइंस एक कॉमन फिनोमेना था और इसकी वजह से हमारी इकोनॉमी एक Stagnant Economy थी। तो ये हमारा फर्स्ट पॉइंट था Stagnant Economy. नाउ आगे देखते हैं, आपका सेकंड पॉइंट है backward economy. Backward economy भी उस इकोनॉमी को कहा जाता है जहां पर पर कैपिटा इनकम काफ़ी ज़्यादा लो हो। तो इसमें लिखा है an economy is called a backward economy when it has a very low per capita income. इसका मतलब है कि वो इकोनॉमी जिसके अंदर पर कैपिटा इनकम, जिसका मतलब है पर पर्सन इनकम एनुअली, वो काफ़ी ज़्यादा लो हो, उसी इकोनॉमी को एक backward economy कहा जाता है। In 1947 to 48, the per capita income in India was just 230 rupees annually. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर on the eve of Independence per person की जो इनकम थी वो सिर्फ 230 रुपये थी सालाना, यानी एक साल के अंदर ऑन एन एवरेज एक पर्सन सिर्फ 230 रुपये अर्न करता था। हमारी इकोनॉमी एक backward economy इसलिए भी थी क्योंकि इसके पीछे काफ़ी सारे और भी रीजन थे, जिसके लिए लिखा गया है low level of productivity, low per capita income जो हमने अभी ऊपर डिस्कस किया 230 रुपये सालाना था। ट्रेडिशनल मेथड ऑफ Agriculture, यानी हमारे जो Agriculture के मेथड थे वो पुराने थे, हम टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं करते थे उस टाइम पे। High birth rate and death rate थी और मास इलिटरेसी थी। इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर पढ़े लिखे लोग भी कम थे और ये सभी रीज़न है हमारी इकोनॉमी के बैकवर्ड होने का।
तो इस पॉइंट में आपको मेनली यही याद रखना है कि Backward Economy उस इकोनॉमी को कहेंगे जहाँ पर पर कैपिटा इनकम लो हो। हमारी इकोनॉमी में on the eve of Independence जो पर कैपिटा इनकम थी वो सिर्फ दो सौ तीस रुपये थी सालाना, और हमारे बैकवर्ड होने के और भी रीजन्स थे जो आपको आगे दिए गए हैं, जिसमें हमने लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी देखा, low per capita income, traditional method of agriculture, high birth and death rate and mass illiteracy. ये सभी रीज़न थे हमारी इकोनॉमी के बैकवर्ड होने के। इसी तरह आगे देखते हैं। नेक्स्ट है third point, Dominance of Agriculture. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थे। इसमें लिखा है agriculture sector dominated the Indian economy as the principal source of livelihood. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर जितने भी लोग थे उनका मेनली काम करने का जो ऑप्शन था वो सिर्फ एग्रीकल्चर था। यानी हमारे यहाँ पर ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर की हेल्प से ही अपनी लिविंग को अर्न करते थे, पैसे कमा पाते थे। Nearly 72% of the country's working population was engaged in agriculture. यानी हमारे यहाँ पर जितने भी लोग रहते थे, जितनी भी वर्किंग पॉपुलेशन थी, उसका 72% पार्ट एग्रीकल्चर में इंगेज था। However, the contribution of agriculture to GDP was only 50%, indicating the backwardness of this sector. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर 72% वर्किंग पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में एंगेज थी, उसके बावजूद भी जो एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन था जीडीपी में वो सिर्फ 50% था। यानी हमारे यहाँ पर अगर 100 लोग हैं और 100 में से 72 एग्रीकल्चर में काम कर रहे हैं, तो इतना ज़्यादा पोर्शन एग्रीकल्चर में काम करते हुए भी हमारे जीडीपी की जो रेट थी, जो ग्रोथ थी, वो सिर्फ 50% ही थी। यानी एग्रीकल्चर का शेयर जीडीपी में सिर्फ 50% था, जो इंडिकेट करता है कि आपकी इकोनॉमी का ये सेक्टर काफ़ी ज़्यादा बैकवर्ड है, क्योंकि इतने सारे लोग इंगेज होने के बावजूद भी सिर्फ 50% की जीडीपी का कंट्रीब्यूशन होना काफ़ी लो होता है, और यही इंडिकेट करता है कि ये सेक्टर कितना ज़्यादा बैकवर्ड था। आगे लिखा है agriculture sector suffered from low productivity owing to which it had low contribution to GDP. इसका मतलब है क्योंकि हमारे यहाँ पर प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा लो थी, इसी की वजह से एग्रीकल्चर का जो शेयर है जीडीपी में वो काफ़ी ज़्यादा कम था। यहाँ पर प्रोडक्टिविटी का मतलब पर हेक्टेयर आउटपुट से है। जितना ज़्यादा आप एक पर्टिकुलर लैंड पे आउटपुट कर पाते हैं उसी को हम प्रोडक्टिविटी कहते हैं। सपोज कीजिए अगर आपकी लैंड की प्रोडक्टिविटी 1000 यूनिट्स है प्रोडक्शन करने की, पर क्योंकि हमारे यहाँ पर एफिशिएंट टूल्स अवेलेबल नहीं है, हमारा जो मेथड एग्रीकल्चर करने का वो ट्रेडिशनल है, जिसकी वजह से हम आउटपुट सिर्फ 100 यूनिट्स का कर पा रहे हैं, तो इस सिचुएशन को हम लो प्रोडक्टिविटी कहेंगे। और यही रीज़न था हमारी इकनॉमी में एग्रीकल्चर सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में वो काफ़ी ज़्यादा लो था। तो ये आपका थर्ड पॉइंट था जिसमें हमने एग्रीकल्चर की सिचुएशन को देखा जो हमें on the eve of independence पे मिली। इस तरह आगे देखते हैं, आपका फोर्थ पॉइंट है ब्लीक और नोशनल Industrialisation. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर जो Industrialisation था वो काफ़ी ज़्यादा लो था, बिल्कुल ना के बराबर था। इसमें लिखा है कि prior to British rule industrial sector in India was well known for handicrafts, but it was systematically destroyed by the discriminative British policies. इसका मतलब है कि ब्रिटिश रूल से पहले हमारा industrial सेक्टर जो इंडिया में था वो पूरे वर्ल्ड में हैंडीक्राफ्ट्स के लिए फेमस था। यानी हमारे यहाँ पर जो हाथ से चीज़ें बनती थी वो काफ़ी ज़्यादा फेमस थी before the rule of British. But जब ब्रिटिश का रूल स्टार्ट हुआ हमारी इकनॉमी के अंदर, तो ब्रिटिश वालों ने डिस्क्रिमिनेटिव पॉलिसी का यूज़ करते हुए हमारे हैंडीक्राफ्ट्स को पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर दिया। By the time of independence small scale and cottage industries were almost ruined. और आफ्टर द ब्रिटिश रूल जब हमें Independence मिली तो उस टाइम पर हमारे स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्रीज पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। Heavy industries showed a bleak growth and for the bulk of capital goods requirement India were dependent upon imports from Britain. इसका मतलब है कि जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिश रूल था तो हमारे Industrialisation ने काफ़ी कम ग्रोथ दिखाई, बिल्कुल नामात्र, जिसे हम ब्लीक और नोशनल Industrialisation कहेंगे। यहाँ तक कि अगर हमारे यहाँ पर कैपिटल गुड्स की रिक्वायरमेंट होती थी जिसके अंदर हम प्लांट एंड मशीनरीज को इंक्लूड करते हैं, तो उसका भी हमें इंतजाम ब्रिटेन से करना पड़ता था। यानी अगर इंडिया में किसी मशीन की रिक्वायरमेंट है तो उसका प्रोडक्शन हम नहीं कर पाते थे, हमें ब्रिटेन से इंपोर्ट करना पड़ता था। और ये सभी पॉइंट इंडिकेट करते हैं कि आपका जो industrial सेक्टर था वो काफ़ी ज़्यादा पीछे था और उसकी ग्रोथ जो थी वो बहुत ज़्यादा कम थी। इसी के लिए इस पॉइंट की हेडिंग ब्लीक और नोशनल Industrialisation है, जिसका मतलब है low growth in industry sector.
इसी तरह हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपका है fifth point, heavy dependence on imports. इसके बारे में हमने अभी ऊपर भी डिस्कस किया कि इंडिया को अगर कैपिटल गुड्स की रिक्वायरमेंट है तो वो ब्रिटेन से इंपोर्ट करने पड़ेंगे। यहाँ पर भी इंपोर्ट को ही डिस्क्राइब किया गया है, बस थोड़ा और डिटेल में डिस्क्राइब किया है। इसमें लिखा है the country was heavily dependent upon imports, particularly for machinery and related equipment of production. इसका मतलब है कि at the time of British rule अगर हमें मशीनरी या किसी प्रोडक्शन इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती थी तो उसे हमें इंपोर्ट करना पड़ता था फ्रॉम अदर कंट्रीज और फ्रॉम ब्रिटेन। यहाँ तक कि arm forces of the country also dependent heavily on foreign imports for most of the defence equipment. यानी हमारे यहाँ पर जो आर्म फोर्सेस थी, जो हमारे यहाँ पर पुलिस थी, वो भी बाहर से ही डिफेंस इक्विपमेंट इंपोर्ट करती थी। यानी हम कह सकते हैं कि हमारे यहाँ पर चाहे मशीन हो चाहे डिफेंस इक्विपमेंट हो, दोनों को हमें बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता था, हमारे यहाँ पर उसका प्रोडक्शन बिल्कुल नहीं था। इसके साथ ही several consumer goods like sewing machines, medicines, kerosene oil, bicycle etcetera used to be imported from abroad. इसका मतलब है कि हमारी कंट्री के अंदर हम सिर्फ मशीनरी और प्रोडक्शन इक्विपमेंट या फिर डिफेंस इक्विपमेंट के अलावा स्विंग मशीन जो होती थी, मेडिसिन जो होती थी, केरोसिन ऑयल, बाइसाइकिल्स, ये सब भी बाहर से इंपोर्ट करते थे, जो इंडिकेट कर रहा है कि हमारी इकनॉमी में अगर हमें कोई भी रिक्वायरमेंट हो मशीनरी की किसी भी तरह की, तो वो सब हमें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ती थी। इसी वजह से इस हेडिंग में Heavy Dependence on import लिखा गया है और ये हमारी सिचुएशन थी on the eve of independence. आगे आपका सिक्स पॉइंट है Limited Urbanisation. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर जो अर्बनाइजेशन था वो भी काफ़ी लो था। इसका रीज़न भी सिंपल है, हमारे यहाँ पर ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर सेक्टर में इंगेज थे, इसलिए ज़्यादातर लोग रहते भी रूरल एरिया में थे, जिसकी वजह से अर्बनाइजेशन काफ़ी लो था। इसमें लिखा है at the time of independence bulk of the population of India lived in villages. In 1948, only 14% of population lived in urban areas while 86% lived in rural areas. इसका मतलब है कि जब हमारे यहाँ पर Independence हुआ, जब हम लोगों को आज़ादी मिली, तो हमारे यहाँ पर ज़्यादातर लोग विलेजेस में ही रहते थे। यहाँ तक कि अगर हम सिर्फ 1948 की बात करें, जब हमें आज़ादी मिली थी, तो उस टाइम पे शहर में रहने वाले लोग सिर्फ 14% थे, बाकी के 86% लोग रूरल एरिया में रहते थे, यानी ग्रामीण क्षेत्र में रहते थे।
अब क्योंकि वो लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते थे, इसलिए एग्रीकल्चर के अलावा रूरल पॉपुलेशन के पास कोई और अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती थी काम करने की, और इसकी वजह से हमारे यहाँ पर पॉवर्टी भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई। आगे यही लिखा है कि rural population lacked opportunities outside agriculture, this compounded their poverty. और ये आपका सिक्स पॉइंट था Limited Urbanisation. नेक्स्ट आपका सेवन पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है Semi-Feudal Economy, जिसका मतलब है Mixed Economy. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर दोनों सेक्टर्स इन्वॉल्व थे प्रोडक्शन करने में, प्राइवेट सेक्टर भी और पब्लिक सेक्टर भी। इसी वजह से हमारी इकोनॉमी को एक Mixed Economy कहा गया है, जहाँ पर दोनों ही सेक्टर्स इन्वॉल्व हैं इन द प्रोडक्शन। इसमें लिखा है on the eve of independence Indian economy was neither wholly feudal nor a capitalist economy, it was a mixed economy और Semi-Feudal Economy. इसका मतलब है कि जब हमें Independence मिली तो उस टाइम पे हमारी इकोनॉमी पूरी तरह से गवर्नमेंट इकोनॉमी नहीं थी, ना ही पूरी तरह से मार्केट इकोनॉमी थी। हमारी इकोनॉमी एक Mixed Economy थी जिसमें दोनों सेक्टर इन्वॉल्व थे, जिसे हम Semi-Feudal Economy भी कह सकते हैं। Such an economy had the mixture of feudalistic and capitalist modes of production. इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर भी प्रोडक्शन में इन्वॉल्व था और प्राइवेट सेक्टर भी प्रोडक्शन में इन्वॉल्व था। इसी वजह से हमारी इकोनॉमी को एक Semi-Feudal Economy कहा गया। Feudalistic mode of production leads to low productivity and low productivity leads to backwardness. आगे लिखा है कि हमारे यहाँ पर जो फ्यूडलिस्टिक मोड था प्रोडक्शन करने का, उसकी वजह से हमारी जो प्रोडक्टिविटी थी काफ़ी ज़्यादा लो थी, और क्योंकि हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा लो थी इसलिए हम काफ़ी ज़्यादा बैकवर्ड थे। तो ये भी एक रीज़न था हमारी इकोनॉमी का बैकवर्ड होने का कि हमारे यहाँ पर Mixed Economy थी जिसमें ज़्यादातर काम पब्लिक सेक्टर के हाथों ही होता था, यानी गवर्नमेंट सेक्टर के हाथों होता था, जिसकी वजह से हमारा जो प्रोडक्टिविटी थी वो लो थी और हमारी इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा बैकवर्ड थी। तो ये आपके सात पॉइंट हैं जो इंडिकेट करते हैं position of Indian economy on the eve of independence. I hope आपको ये सभी पॉइंट समझ आ गए होंगे। अगर इन पॉइंट्स में आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या आप मुझे व्हाट्सएप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में गिवन है। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम state of agriculture sector on the eve of independence के बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम डिटेल में देखेंगे कि क्यों हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर इतना पीछे था और क्या एग्रीकल्चर सेक्टर की पोजीशन थी on the eve of independence.
So thank you guys for watching this video. अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। For more videos subscribe my channel Success Heat and click on the bell icon for daily updates. Thank you.